इधर देखिए जो टोमाटर पक गया है उसको भी हार्वेस्ट कर लेती हूँ और बहुत अच्छा इसका टेस्ट है वाकई में लोग बोलते हैं कि घर के सबजियों का टेस्ट अलग है सही में अलग है टेस्ट एक दम मूली तो मैं दोदों खाड के ले जाते हूँ देखिए इधर भी छोटे-छोटे हैं तो अभी बंग जाएंगे इसलिए मैं इधर साइड में इसको रखी हूँ और देखिए जितना भी बॉटल को भी मैं दिखाई जहां से हटाई हूँ पूरा को मैं क्या की जो जिस पर इध इधर साइड कर दी और देखिए कितना मेहनत के हूँ मैं बता नहीं सकते हूँ देखिए और अभी भी मेरी गोल्ड निकल रहे हैं सारे फलावर को यहां रखे हूँ अब होली बात जैसे जैसे टाइम मुझे मिलेगा करूंगी और देखिए सब को नीटे पर दो दो नीट रखके और पूरा अच्छा से धो के साफ करके अब तब मैं रखी हूँ और बताती हूँ यह क्या है देखिए सब तो मैं भर दी ग्रो बैग में लेकिन नारियल पानी जो हम लोग पीए थी पिछले साल तो इसी में मैं एक कंटेनर में था तो उसमें मैं लगाई थी परसले अब इसमें थोड़ा सखाद और अच्छा मीटी डाल के मैं लगाऊंगी इधर देखिए क्या के हैं ए टूटा हुए टप में जो जब मैं लगाई थी परसलेम तो उसको मैं फेंक दी और उसको क्या कि मैं ऐसे ही उठा के इसमें डाल दी तो यह कपी अच्छा सेट भी हो ग आप लोग से दिखाएं हूं आप लोग मेरे चैनल पर जाएंगे तो एक एक चीज का मैं अफडेट आप लोगों दिखाते हूं देखिए इसमें भी एक लगाई थी इस सब मेरा वेंटर का कमपोस्ट है जैसे माटर कछील का प्याज का यह सब बहुत अच्छा देखिए ए जैसे जैसे दो बोरी में बाटर ले सब रखें हूं बेस्ट मेटेरियल अपने घर का और देखिए पारिजात में कितना अचा ग्रोथ हो गया पारिजात यहां था तो मैं इसको यहां कर दी और उसी के सपोर्ट में सब पाधे रहेंगे और इधर साइद सारा सेड़ी प्ले अगर करूंगी नहीं तो समर में कलर करने का कोई फायदा नहीं होगा इतना ज्यादा धूप होगा और यह देखिए सेम में मेरा फ्रूटिंग होने लगा देखिए कितना बढ़िया लग रहा है बहुत सुन्दर लग रहा है और बहुत जल्दी इसका रिजल्ट मुझे मिला है देखिए पूर भर गया है फ्रूटिंग से अब बारिस हुए है नहीं तो मैं इस सब में लिक्वीड डालूंग तो इसमें भी मैं एक डालूंगे देखिए एक इहल बना हुआ है पमकिन तो एक दो भी बच जाए तो काफी है सीड से निकला हुआ है इधर देखिए जितना भी सीड मैं लगाई थी इसमें लगाई थी और इस सारे सीड ना पीजान लो काट के खराब कर दिया बहुत दु और अभी मैं इसमें क्या काम करने आई हूँ चलिए मैं आप लोगों दिखाते हूँ देखिए सब कमपोस्ट ही है तो मैं ज्यादा इसको छेड़ चाड़ नहीं करूंगी और क्या करने आई हूँ चलिए दिखाते हूँ क्योंकि आज मोका के फाइदा उठाना चाहिए बा पलिंसको ईसमें लगाँगी तो चलिए कैसे लगांगी पहले मैं इसको चाहिश्ट कर लेती हूं तो वीडिया दो पूरा बाड़ा हो जाएगा धीमाई इतना हीर वेस्ट कर लीए अरे सबना बहुत मतलब बहुत अच्छा काम में आते हैं देखिए मैं एक भी पतियां को अब मैं क्या करूंगी इसकी पतियां को धो के साफ कर लोंगी और उसके बाद पंखे मैं सुखाऊंगी इसको और इसका पॉडर बना के मैं पूरे साल के लिए सेफ करती हूं इसको और बहुत फायदमांद है अभी आप लोग कोई बहुत जरूरत पड़ेगा और जो लग भी अभी नीचे भी मेरे सॉंग अफ इंडिया के पॉर्ट में लगा हुआ है तो बहुत सारा है और अभी इसको चाहूं तो मैं सारे रूट को अलग-अलग करके देखी कैसे पूट्टी का वाल्टी था तो यह टूट गया है देखिए यहां से और इसमें मैं खादी नहीं डा पाती थी देखिए बहुत सरब पती हैं मेरा लपरवाहिक के चलते इसका जड़ भी गया है और यह मैं पूरे साल पॉडर बना के रखती हूं जैसे दही बरे में या बुंदिय के रायता बनाते हैं धनिया के और आम जब छोटा-चोटा आम आयेगा तो उस चटने में डाल इसका जड़े में तो पूरे साल आई इसका हड़ी में मैं डालती हूं और ऐसे तो बच्चे नहीं खाएंगे लेक्न पॉडर बनाके मैं रखते हूं और कई बर दिखाएं हूं ती तरह के अभी भी रखिए मेरे साथ हमेरे सा essence होता है हरता है कि बनाती हूं बेलकुल तेस् हो जाता है और फिर आप एक बार डाल के देखिए तो पता चलेगा देखिए अब मैं इसको क्या करूँगी यह बहुत पकड़ लिया है तो मैं इसको थोड़ा पलट देती हूँ देखिए फ्रेंच इतना ज्यादा ही जकड़ लिया था कि मैं पूरा ठक गए देखिए कैसे रूट बना है इसका और इतना ज्यादा जकड़ लिया है मतलब पोदीना लगाने के बाद उस चीज से आप फिर उमीद मत किजिए कि उसमें दूसरे कुछ लगेगा देखिए इसको पूरा पटक के तोड़ी तब जाके यह निकला देखिए इसको ही तोड़ दिया यह पूट्टी का बाट्टी को और इसको फैलने का पूरा जगह चाहिए तो देखिए मैं थोड़ा सा इसका मेक्टी निकाल दे रही है और इसको भी कहीं लगा दूँगी चाहे फिर दूसरे को भी खिलाईये कोई भी देखता है पुदीना तो उसका मन खुस हो जाता है कि अरे पुदीना भी लगा है बहुत अच्छा लगता है और समर में तो यह सब के घर होना ही चाहिए मैं रात को ही करती लेकिन इतना ज़्यादा आनी तुफान था कि मैं नहीं कर पाई ऐसे मैं कई दीनों से सोच रही थी कि इसको रिपोर्टिंग कर दूँ और इतना ज़्यादा बना है कि आप जीतना जगह चाहें इसको लगा सकते हैं और एक बर एक रो हो जाता है तो फिर आप लगाते रहे और बांटते रहे जिसको भी ले जाना है ले जले जातने घर लगाएगा और एक कम धूप में भी चल जाता है तो अभी तो मैं इसको धूप में रखूंगी बाद मैं इसको मैं छाओं में रख दूँगी और देखिए फ्रेंट्स जब मैं इस कमपोस्ट को हटाई तो इसमें इतना ज्यादा माइक्रोप्स बने हुए हैं देखिए तो अगर इसमें लगेगा तो यह और ही बहुत अच्छा होगा तो देखिए मैं इसको बस ऐसे ही रख देते हैं फिर फैलते फैलते अपना कभर कर लेगा और बहुत अच्छा इसमें कमपोस्ट बना है देखिए यह नोना का साग इस मौसम में खुद से निकल जाता है और यह साग बहुत अच्छा है तो आप लोग भी लगाई और मैं इसको बीना डिश्टर्ब किया ऐसे कर दे रही हूं फैलते फैलते पूरा फैल जाएगा फिर जिसको भी लगाना होगा ले जाके लगाएगा एक बाद आपके घर से कभी नहीं जाएगा पूरे साल चलने वाला प्ल प्लांट को लगा दूंगी फैकोंगी नहीं अभी यह बहुत अच्छा है और अभी पानियों ने डालने का कुछ भी जरूरत नहीं है देखिए बहुत अच्छा है और एक कटिंग से ग्रो होने वाला है अगर आपसे कटिंग नहीं लगता है तो आप नरसरी से लागा जब फैलेगा तो बहुत अच्छा होता है पोदीना जरूर लगाई है इस वेजटेबल को लगाने से पता नहीं आपके साथ कितने लोग को फायदे पहुंचेगा देखिए बहुत काम की थी सुबहा के बस इसको ट्रांस्प्लांट करना था तो आप लोग से दिखाना था इसलिए नहीं दिखाई थी देखिए टमाटर का भी पौधा निकल रहा है लेकिन पता नहीं होगा कि नहीं और इस सब नोना के साथ निकल रहा है इस सब कंपोस्ट है तो जब तक नोना के साथ हर्वेस्ट कर लोगी भिंडी जब तक उपर होगा तो और देखिए इसमें भ पूरे गिरा हुगा था प्लांट ए but this is the situation in 기본 अडिवीं कि सबजीओं में भी धूप लगेगा और इसमें भी धूप लगेगा देख़ीं फैलते रहे गा यह छोटा-ठोटा दब्बा में इतना ससो चलता है here इसमें भी देखिए दो प्लाइंट टैस्ब्लाइंट की हूँ। क्योंकि इसमें के बोहुत प्लाइंट कहराब हो गया प्लाइक अर्क लिए गर्श्तिय vergessen पूरा देखिए इधर से कैसा लग रहा है सब को मैं अच्छा सेट की हूँ और अभी तो सूख गया पानी सुबहाई तो सब पानी पानी हुआ था बहुत अच्छा अपडेट लग रहा है देखिए अब क्रिशेंथियम अभी इसमें काफी खिलने लगा और अब सब खिलेगा सब में पती आने लगा है इसका कल बहुत ज़्यदा फ्लावड गिरा है जब बारिस हुए है तो वगन वेलिया का इसमें देखिए एक जोरा में भी ये क्रिशेंथियम ज्यादा बढ़ रहा है लेकिन छोड़ दूगी क्योंकि ये सब मलजिंग का काम करेगा इसमें भी दे जानक बारिस और तुफान था पसंद आए तो लाइक सेर सब्सक्राइब कीजिएगा चाइनल पर ना है तो बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा थैंक यू